दोस्तों, अगर आपने थंबनेल और टाइटल देख के इस वीडियो के ऊपर क्लिक किया है तो इस वीडियो में मैं आपको बिल्कुल भी निराश नहीं करूंगा। सारी चीज़ें बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, साथ ही साथ मैं आपको Payment Proof भी दिखाऊंगा। लेकिन उससे पहले हमें ये समझना होगा कि blogging अभी के टाइम में किस तरीके से काम कर रहा है। दोस्तों, कुछ समय पहले की अगर हम बात करें, यानी कि दो चार साल पहले, तो blogging क्या था? Blogging एक पैशनेट था, इसके अंदर बिजनेस मॉडल इंक्लूड नहीं था। लेकिन जिस तरीके से लोगों ने इसके अंदर पैसे कमाए और स्टिल अभी भी इससे पैसे अर्न कर रहे हैं और डे बाय डे इसकी इनकम इम्प्रूव हो रही है, तो अब ये बिजनेस मॉडल बन चुका है। यानी कि अभी के टाइम में जो लोग blogging के अंदर आ रहे हैं वो एज ए बिजनेस करने के लिए इसके अंदर आ रहे हैं। तो अगर आप भी चाहते हैं blogging के माध्यम से $1500 या $2000 या $10,000 तक अर्न करना, तो ये बिल्कुल भी पॉसिबल है, आप इससे अर्न कर सकते हैं। लेकिन इसका जो स्ट्रक्चर है इसके ऊपर आपने काम करनी होगी और स्टेप बाय स्टेप जो भी चीज़ें हैं उससे आपने सीख के अपने इस बिजनेस मॉडल के अंदर इम्प्लीमेंट करनी होगी, तो ही आप इससे पैसे अर्न कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आप ये सोच रहे हैं कि आपने एक Website बना ली, उसके ऊपर कुछ आर्टिकल्स लिख दिए, एडसेंस का अप्रूवल ले लिया, देन आपके पास पैसे आने लगेंगे, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये बात अपने दिमाग से निकाल दीजिए और ऐसा कर रहे हैं तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं कीजिए, ये सिर्फ और सिर्फ आपका टाइम वेस्ट हो रहा है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले मैं आपको Payment Proof ही दिखा देता हूं, जिससे कि आपको यकीन हो जाए कि हाँ भाई, blogging के माध्यम से आप महीने के $1500 या उससे ज़्यादा भी अर्न कर सकते हैं। तो अब मैं आपको ले चलता हूं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर। यहाँ पे हमने गूगल एडसेंस को ओपन कर लिया हुआ है। पहले मैं इस पेज को एक बार आपके सामने रिफ्रेश कर देता हूं ताकि आपको ये ना लगे कि भैया स्क्रीनशॉट वगैरह तो नहीं है, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसा कर रहे हैं, स्क्रीनशॉट लगा के आपको फेक इनकम दिखा रहे हैं और बता रहे हैं कि भैया इससे कमा लो, उतना कमा लो। और उसका मकसद पता है क्या है उन लोगों का? सिर्फ आपसे अपनी एफिलिएट Web Hosting बेचना, बस, बाकी कुछ नहीं। तो यहाँ पे सारी चीज़ें बिल्कुल ट्रांसपेरेंट है, सब मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पे जैसे कि देख सकते हैं कि अभी बैलेंस यहाँ शो कर रहा होगा चौदह सौ सड़सठ डॉलर, यानी कि पंद्रह सौ डॉलर के आसपास। लास्ट पेमेंट जो हमने रिसीव की है वो साढ़े बारह सौ डॉलर के आसपास है। और अभी जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो आज डेट है नाइन्थ ऑफ फरवरी और अभी तक हमारी इनकम हो चुकी है यहाँ पे तकरीबन पाँच सौ डॉलर के आसपास, यानी कि नौ दिनों के अंदर हमने पाँच सौ डॉलर के आसपास की पिच कंप्लीट कर ली हुई है। और इसके बाद हम यहाँ नीचे बात करें कि हमारी ट्रैफिक कहाँ से आ रही है, तो भैया आप देख सकते हैं कि हमारी यहाँ पे 99% ट्रैफिक जो है वो इंडिया से आ रही है, क्योंकि हमारा हिंदी ब्लॉग है और उसके ऊपर हमने गूगल ट्रांसलेटर प्लगइन का यूज़ किया हुआ है, जिसके वजह से कुछ अदर कंट्रीज से भी यहाँ पे ट्रैफिक आ रही है। नेक्स्ट अगर हम डिवाइस की बात करें कि कौन सी डिवाइस से हमारे ब्लॉग के ऊपर ट्रैफिक आ रही है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डेस्कटॉप से हमारे ब्लॉग के ऊपर ज़्यादा ट्रैफिक आ रही है, क्योंकि हमने जो आर्टिकल्स को लिखा हुआ है स्पेशली हमने डेस्कटॉप यूज़र को ही टारगेट करके लिखा हुआ है। तो यहाँ पे बहुत सारे लोग ये comment में पूछेंगे कि भैया अपना यूआरएल बता दो, डोमेन बता दो, तो भैया वो गलती तो मैं नहीं करने वाला हूँ, क्योंकि वो गलती मैंने एक बार कर ली है 2019 में, और उस समय हमारे ब्लॉग को लोगों ने डीडॉस करके बंद करवा दिया, मेरा एडसेंस भी सस्पेंड हो गया था। तो एक ही गलती तो दोबारा नहीं कर सकता, तो इसलिए भैया माफ़ी चाहता हूँ, आप डोमेन के बारे में ना पूछें और हो सके तो अपना भी डोमेन आप किसी के साथ शेयर ना करें, क्योंकि अभी आप देख रहे होंगे कि बहुत सारे ऐसे जो नए ब्लॉगर हैं या जो लोग अभी राइजिंग कर रहे हैं वो लोग अपना बायो वगैरह भी नहीं लगा रहे हैं। मैंने भी अपने ब्लॉग के ऊपर अपना कोई भी बायो वगैरह नहीं लगाया, वहाँ पर ऑथर का बायो होता है ना, वो कोई भी नहीं लगा हुआ है, बिल्कुल यहाँ पे अननोन ब्लॉग है। ओके, इसी तरीके से अभी आपने भी करनी है, क्योंकि बहुत सारे लोग डीडॉस करके या इसको लोग बिजनेस भी बना चुके हैं कि आपकी साइट के ऊपर डीडॉस करने की धमकी देंगे और आपसे फिरौती वसूल करेंगे। तो ये सारी चीज़ों से आप बचें और अपना डोमेन हो सके तो डिस्क्लोज ना करें। अब हम बात करेंगे कि भैया इस पिच को आप कंप्लीट कैसे कर सकते हैं, यानी कि अगर आपने blogging बिजनेस को स्टार्ट करनी है एज ए एंटरप्रेन्योर तो आपने क्या-क्या ऐसी चीज़ें करनी चाहिए जिससे कि आप blogging में सक्सेस हो सकते हैं। और अगर आप पैशनेट हैं blogging करने के लिए तो ही मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप blogging स्टार्ट करें, अदरवाइज आप टाइम वेस्ट ना करें। तो यहाँ पे मैं आपको एक ग्राफ के माध्यम से ये सारे स्टेप्स समझाने की कोशिश करूंगा और बिल्कुल सिंपल और सटीक समझाने की कोशिश करूंगा, जिसमें इफ़ बट दिस दैट कुछ भी नहीं है कि भैया ये करो ये ना करो, यहाँ पे ये आपको कंपेरिजन कर लेनी चाहिए, ऐसा कुछ भी नहीं। मैंने बिल्कुल सिंपल हमने इस ग्राफ को बनाया हुआ है। यहाँ पे आपको ये करनी है, ये करनी है, ये करनी है, आपका ब्लॉग सेटअप हो जाएगा, आपका बिजनेस सेटअप हो जाएगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं, यहाँ पे आपने चार स्टेप्स लेनी है, इसके बाद से आपके पैसे बनने शुरू हो जाएंगे। सबसे पहले आपने निश आइडिया को सिलेक्ट करनी है, जिसके लिए आपने लैंग्वेज को सिलेक्ट करनी है। तो अब लैंग्वेज के अंदर आप कौन-कौन से लैंग्वेज को टारगेट कर सकते हैं, या तो हिंदी आपने टारगेट करनी है, या अगर आपको इंग्लिश अच्छे तरीके से आती है तो ही आपने इंग्लिश को टारगेट करनी है। अदरवाइज अगर आपको इंग्लिश अच्छे तरीके से नहीं आती है तो भैया आप इंग्लिश ब्लॉग्स नहीं लिखें। तो यहाँ पे मैंने दो लैंग्वेज दी हुई है, हिंदी और इंग्लिश। अगर आपको हिंदी बेहतर तरीके से आती है तो हिंदी में भी बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है, आप इसमें भी अपनी स्कोप देख सकते हैं। और हिंदी ब्लॉग्स ही अभी के टाइम में इंडिया में सबसे ज़्यादा रन कर रहे हैं। मेरा भी ब्लॉग हिंदी में ही है। आपको अगर इंग्लिश बेहतर तरीके से आती है तो और भी अच्छी बात है, क्योंकि इंग्लिश का यहाँ पे जो ऑडियंस है वो ब्रॉड ऑडियंस है, पूरी वर्ल्ड वाइड इसकी ऑडियंस है। उसके बाद आपने टारगेटेड निश सेलेक्ट करनी है कि आपको कौन सी निश के ऊपर अपनी ब्लॉग बनानी चाहिए। तो मैंने यहाँ पे पाँच से छः माइक्रो निशेस को यहाँ पे लिस्ट किया हुआ है, जैसे कि फाइनेंस हो गया, एजुकेशन हो गया, टेक सॉल्यूशन हो गया, हेल्थ हो गया, फूड रेसिपी और फार्मिंग। ये छः जितने भी आ, यहाँ पे माइक्रो निश आपको दिख रहे हैं ये एवरग्रीन है।
इनके ऊपर कभी भी आप ब्लॉग बनाएंगे ना तो आपका ब्लॉग रैंक करेगा ही करेगा। ओके, तो ये हो गया हमारा पहला स्टेप यानी कि नीश सिलेक्शन। अब ये नीश सिलेक्शन करने के बाद हमने आ जानी है अपनी ब्लॉग सेटअप करनी है। तो अब ब्लॉग सेटअप करने के लिए डोमेन और होस्टिंग आप कहाँ से लें, तो मैं आपको बहुत सारे वीडियोस के अंदर ये बता चुका हूँ कि अगर आप इनिशियल लेवल पे हैं, बिगिनर हैं, तो सबसे पहला ब्लॉग जो आपको बनानी है वो होस्टिंगर पे ही बनानी है, क्योंकि होस्टिंगर के ऊपर आपको सबसे सस्ता Web Hosting मिल जाता है और यहाँ पे इजी मैनेज करना भी होता है इसको। इसका इंटरफेस जो है वो बहुत इजी है, इसके ज़रिए आप अपने ब्लॉग को आसानी से मैनेज कर सकते हैं और ये सबसे सस्ता भी है मार्केट में। मैं अपना अफिलिएट लिंक प्रमोट करने के लिए मैं आपको ये नहीं बोल रहा हूँ, आप चाहे किसी के भी अफिलिएट लिंक से परचेज़ करें, लेकिन होस्टिंगर का ही आप Web Hosting परचेज़ करें और हो सके तो आप बेसिक प्लान ही परचेज़ करें। अगर आपका बजट ज़्यादा अलाउ नहीं कर रहा है तो आप बेसिक प्लान को ही परचेज़ करें। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, अगर आपको मेरी एफिलिएट लिंक से परचेज़ करनी हो तो आप एक तरीके से मुझे हेल्प भी कर सकते हैं। ओके, उसके बाद हमने थीम एंड प्लगइन्स, तो थीम एंड प्लगइन्स के लिए आपने फ्री या जीपीएल थीम्स एंड प्लगइन्स को यूज़ करनी है। आपको प्रीमियम थीम और प्लगइन को परचेज़ करने की ज़रूरत नहीं है। आप जीपीएल के भी माध्यम से अपने ब्लॉग को प्रोफेशनल ब्लॉग के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं, या हो सके तो आप फ्री थीम का यूज़ करें, फ्री प्लगइन का यूज़ करें। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ मैं इंक्लूड करना चाहूँगा कि जब आप फ्री थीम को यूज़ करें तो अपने ब्लॉग के फुटर से जो थीम के कॉपीराइट का सेक्शन होता है जहाँ पे ऑनर का लिंक इंक्लूड होता है उसे आपने रिमूव कर देनी है, वो आपको वहाँ पे नहीं रखनी है। जीपीएल वर्जन आपको कोई भी थीम या प्लगइन परचेज करनी है तो आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं, ईजिली आपको 100 से 200 रुपये, 250 रुपये में मिल जाएगा। तो आप पहले वो यूज़ करें, वो ट्राई करें। उसके बाद research करने के लिए आपने Ahrefs, Ubersuggest, Google Trends और गूगल एड्स का ही स्टार्टिंग में यूज़ करना है। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं प्रीमियम टूल्स के ऊपर अपना पैसा इन्वेस्ट करें तो स्टार्टिंग में आपको ये नहीं करनी है। ओके, स्टार्टिंग में आपको इन फ्री टूल्स का ही यूज़ करनी है, यहीं से आपने कीवर्ड research करनी है और चैट जीपीटी और बार्ड को यूज़ करनी है। चैट जीपीटी और बार्ड से आपने ये काम लेनी है कि आपके ब्लॉग के जितने भी आउटलाइंस हैं वो सारी चीज़ें आपने लिखवा लेनी है। आर्टिकल्स आपने नहीं लिखवानी है, आर्टिकल्स आपने खुद की research करके अपने लैंग्वेज में उसको कन्वर्ट करके लिखनी है, तो ही आपका ब्लॉग यूनिक बन पाएगा। तो ये हो गया हमारा ब्लॉग सेटअप। ओके, अब इसके बाद हमने एसईओ करनी है। तो एसईओ के लिए आपको ऑन पेज एसईओ करनी है। तो ऑन पेज एसईओ के लिए दो प्लगइन्स मैं आपको रिकमेंड करूंगा, इन दोनों में से कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं, रैंक मैथ या योस्ट प्लगइन। इनका भी आपको जीपीएल वर्जन मिल जाएगा, आप मेरी साइट के ऊपर भी जा करके वहाँ से भी तकरीबन दो सौ रुपये में परचेज़ कर सकते हैं इसको। या आपको पास पैसे नहीं है तो भी आप नीचे comment करिए, मैं आपको फ्री में भी प्रोवाइड कर दूंगा। ओके, उसके बाद आपने सर्च कंसोल को सेटअप करनी है। तो सर्च कंसोल के लिए आपको गूगल और बिंग दोनों ही के अंदर अपने सर्च कंसोल के अंदर अपने ब्लॉग को सेटअप करनी है, इसको इंडेक्सिंग करनी है। बैकलिंक्स के लिए मैंने आपको एक वीडियो के अंदर बताया हुआ था कि किस तरीके से आप फ्री हाई ऑथोरिटी बैकलिंक्स बना सकते हैं। उस वीडियो का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उस वीडियो को देख करके आप सीख सकते हैं कि किस तरीके से आपने फ्री में हाई ऑथोरिटी बैकलिंक्स क्रिएट करनी है। या आप कोशिश करें कि फ्री में अगर आपको गेस्ट पोस्ट करने का अपॉर्चुनिटी मिल जाए तो आप बड़े ब्लॉगर्स के साथ गेस्ट पोस्ट करके वहां से आप बैकलिंक्स ले सकते हैं। तो अब ये तीनों स्टेप्स फुलफिल करने के बाद, यानी कि आपको नीश सेलेक्ट करने के बाद, ब्लॉग सेटअप करने के बाद, उसकी प्रॉपर एसईओ करने के बाद, अब बारी आ जाती है कि भैया हम ब्लॉग से पैसे कैसे कमाएंगे। तो पैसे कमाने के लिए मोनेटाइजेशन के अंदर आपके पास दो ऐसे ऑप्शंस हैं जिसके माध्यम से आप अपने कंटेंट को मोनेटाइज करके उससे पैसे अर्न कर सकते हैं। 90% लोग एफिलिएट मार्केटिंग का यूज़ करते हैं जो कि बड़े ब्लॉगर हैं, और 90% जो बिगिनर्स हैं वो गूगल एडसेंस का यूज़ करते हैं, जैसे कि मैं, मैं भी गूगल एडसेंस का ही यूज़ करता हूं। हालांकि मेरा जो बिजनेस पेज है यानी कि digital journey support dot com, उस पर मैं एफिलिएट यूज़ करता हूं। ओके, तो ये दो ऑप्शंस आपके पास हैं। गूगल एडसेंस का भी अप्रूवल आप लेकर उसके ज़रिए अपने कंटेंट को मोनेटाइज करके पैसे अर्न कर सकते हैं, या आप एफिलिएट लिंक को प्रमोट करके उसके ज़रिए भी पैसे अर्न कर सकते हैं। तो यही पूरा इसका भैया रोड मैप होता है कि आप blogging बिजनेस को स्टार्ट करके इससे 1500 डॉलर तो क्या पंद्रह हज़ार डॉलर भी आप अर्न कर सकते हैं। और बहुत सारे इंडिया के अंदर ही ऐसे ब्लॉगर्स हैं जो कि अर्न कर रहे हैं। तो I hope कि इस वीडियो के माध्यम से आपको एक क्लैरिफिकेशन मिल गई होगी कि अगर आपने blogging स्टार्ट करनी है तो किस तरीके से स्टार्ट करनी है, और डेफिनेटली आप blogging से पैसे अर्न कर सकते हैं। तो वीडियो कैसी लगी नीचे हमें comment करके ज़रूर बताएं। वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करें। साथ ही अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब के साथ साथ नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल के ऊपर आपको blogging, एफिलिएट मार्केटिंग और वेब डिजाइनिंग के साथ साथ आपको और भी बहुत सारे बिजनेस टिप्स वगैरह देखने को मिलेंगे, सीखने को मिलेंगे। इसके अलावा आप हमें सोशल मीडिया पे भी फॉलो कर सकते हैं, जहां पे अगर आपकी कोई भी क्वेरीज हो तो आप वहां पे हमसे रिजॉल्व करवा सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। जय हिंद।